महाराज चुनाओं के नतीजे आए पास दिन हो चुके हैं और BJP और सिफसेना के बीच में नूरा कुस्ती जारी है सबसे पहले हम आपको यह बताएंगे कि आज के दिन क्या हुआ और फिर समझाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है और आखी आने वाले दिनों में क्या होगा तो सबसे पहले आज सिफसेना के संजे राउत ने यह बयान दिया उनसे जब यह पूछा गया कि सरकार क्यों नहीं बन रही है इसमें देरी क्यों है तो उन्होंने कहा कि महरास्ट में कोई दुष्चन चोटाला नहीं है और दुष्चन चोटाला के पिता जेल में नहीं है जिसकी वज़े से देरी ही हो रही है कहने का मतलब साफ था कि किस तरह से उनके पिता जेल में थे और उस आधार पे बारगेनिंग होई और उनके पिता को रिहा कर दिया गया इसलिए हर्याना में सरकार जल्दी बन गई जबकि महाराश्ट में ऐसी कोई सिती नहीं है और इसलिए सरकार बनने में देरी हो रही है उसके थोड़ी दिर के बाद महाराश्ट के मुख्यमंत्री देविंद्फरनविस निकले और उन्होंने कहा कि इस तरह का कोई फामूला तैर नहीं हुआ था लोगसभा चुनाओ के दोरान कि धाई-धाई साल का टेनियर सिफसेना और बीजेबी के बीच में बटेगा यानि कि इस तरह की कोई कमिट्मेंट नहीं हुई थी और अगले पांस सालों तक मैं ही मुख्यमंत्री रहूंगा और इसमें कोई ABC प्लान नहीं है सिर्फ प्लान A है जिसमें की मुख्यमंत्री देविंद्फरन विस होंगे इसके बाद तानतनी और बढ़ी और जो अमिट शाह को 30 तारीको महरास्ट जाना था मुंबई जाना था वो कहा गया कि वो दौरा टल गया है वो होल पे चला गया है और आने वाले दिनों में जब शिफशेना एक तरह से कूरी तरह से तैयार हो जाएगी बादचित के लिए तब ही वो मंबई जाएंगे अब दूसरा सवाल है कि ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा इसकी हो रहा है क्योंकि स्टिप सेना जानती है कि उन्हें पांस साल के बाद ये पहला मौका मिला है जब वो BJP को अपनी गिरफ में ले सकते हैं क्योंकि आपको याद हुआ कि 2014 में BJP ने NCP की सहायता से यानि कि उनके सपोर्ट से सरकार बना ली थी NCP ने unconditional सपोर्ट दिया था और एक वहिना तक स्टिप सेना बिपक्ष में बैठी थी और फिर चाकर बाद में सरकार में शामिल होई थी तो वो जो कसक है उनको लगता है कि आज की तारिक में BJP के पास numbers नहीं है जो पिछली बार 122 का कड़ा था वो किसकर 105 पर आ गया है वो Congress के पास जा नहीं सकती NCP के पास जा नहीं सकती Independent जो है इतने है नहीं कि जिसकी सहायता से BJP सरकार बना ले तो इसलिए bargaining का सबसे बढ़िया मौका है इसलिए सिफसेना ऐसा कर रही है लेकिन सिफसेना को भी पता है कि उसके पास भी कोई खास ज्यादा option नहीं है वो भी NCP के पास नहीं जा सकती वो भी Congress के पास नहीं जा सकती उसे BJP के साथ सरकार बनाना होगा लेकिन सरकार बनाने के साथ साथ जो पास साल का दुख दर्द छेला है उसका कम से कम मज़ा अगले 2-4-5 दिनों में उठा लिया जाए तो आने वाले दिनों में क्या होगा आने वाले दिनों में यही होगा कि दोनों दल मिलकर सरकार बनाएंगे और BJP जिस तरह से एसर्टिव है उसमें BJP सोट से कहना है कि सिफसेना के धेर सारे विधायक उनके संपर्क में है और जादा अगर सिफसेना ने आना कानी की तो वो सिफसेना की विधायकों को तोड़ भी सकती है तो यानि कि दोनों मिलकर सरकार बनाएंगे बारगेनिंग की सिफसेना थोड़ी बहुत बेहतर बारगेनिंग कर सकती है चोकि इस बार हलात डिफरेंट है 2014 से शंकरान इमेज दप्रेंट लेकिन हमारे बाकी वीडियोज आपको कैसे लगते हैं उस पे अपनी राय दे और हमारे वीडियोज को सब्सक्राइब करने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे हैं